हम चक्पंदी की धारा 24, 27 वा धारा 28 के बारे में बात करेंगे धारा 24 ऐसा है कि अभी तक हमने धारा 23 देखा जहां पर बंदोबस्त दिकारी चक्पंदी ग्राम का पुष्टी करण कर लेते थे कि अपकी यह गाउं कंपर हो गया और 25 के लिए तयार है धारा 24 में चक्पंदी करता जाते हैं ग्राम में निशान देही करते हैं फिर वो तिथी जो कि बंदोबस्त दिकारी चक्पंदी द्वारा तै की जाती है उस तिथी पर गाउं में जो प्रस्तावित जोध होती जिनकी निशान देही चक्पंदी करता द्वारा की गई है उन पर कबजा दिलाया जा जयानि कि धारा 24 के अंदर कर चकों की निशान दही और उनका कबजा दिलाया जाना आता है , इसके लावा यह भी होता है, कि जिन किसानों के खेतों में दूसरे किसानों की समंधियां जाती है। जैसे पेड हैं, प्रण जाती है Hmm तो उनको उसका प्रदिकर देना होता है ! जो चबंदी आखार पत्र 11 बना था जो चबों का प्रदिस्ट्री करण हुआ था उन सब का समाबेश करते हुए नए अभिलेग तियार किये जाते हैं यानि यह नया भूचित्र तयार करते हैं और नई खतोनी तयार करते हैं कुचित्र जो चकबंदी आगार पत्र एकालिस वर जो चकबंदी आगार पत्र 45 की तयारी जो है वो जो चकबंदी जिनियम की धारा 27 के इंतर की जाती है और जो माल अभिलेख में हमारे पुराने रिकार्ड रखे होते हैं जिलाव संचालक चकबंदी उनके इस्थान पर जो नए अभिलेक हमारे तैयार हुए दोरान चक्बंदी उनको रखवा दिया जाता है और यहां पर एक बहुत आवश्यक बात यह है जानना बड़ा जरूरी है कि चक्बंदी प्रक्रियाओं के दोरान जितने भी आदेश हुए हैं वह अंतिम माने जाते हैं जब तक कि उनको गल कि चिर्व करण और हो गए उसके बाद या तो कृषक की भूमी हो या जरसीकार की भूमीस हों कि प्राथनाफ़ de li가 क्राषक और के भूमी सिर्खवां प्रवरा जेख़े लेतेने सबहां हैं प्राथनापद्षा अधिकार प्राफ्त होते हैं जो स्विल नए िल Kings ले रहे होते हैं तो दो चौबीस हो गया और एक अाधरा 27 ऊव गया, नहे माल अवलीकों की तयारी हो गई और 28 में स्वाइत चिक्वंद्नी धिकारी को जो प्राप्थ है, कबजा दिलाने के समझ्ध जो अधिकार प्राप्थ है, उसकी स्वाइत दुद्नी धिकारी अगर ये तय करते हैं कि उन्हें खड़ी फदे दिला सकते हैं और उस पसल का मुहार्जा या प्रदिकर वो टे करेंगे जो दे होगा